नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, क्या हमें सेल्फ वैक्यूम करना चाहिए किसी भी उपकरण पर? आज इस विषय को हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। अभी आप जो सामने देख रहे हैं ये एक डीप फ्रीजर है हमारा, जिसमें हम आइस पैक्स को जमाते हैं और उन आइस पैक्स के द्वारा हम वैक्सीन कैरियर में इनका यूज़ करके वैक्सीन का टेम्परेचर दो से आठ पे मेंटेन रखते हैं पूरे दिन भर के लिए। अगर आप सेल्फ वैक्यूम करेंगे तो क्या ये टेम्परेचर मेंटेन हो पाएगा? ये आइस पैक सॉलिड रूप से जम पाएंगे? इन्हीं सभी बातों को मैं एक्सप्लेन करूंगा, इसलिए वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा, विशेषकर जो दोस्त नए हैं और सेल्फ वैक्यूम विधि के बारे में जानना चाहते हैं। ये हमारा एक डीप फ्रीजर है जिसमें हम माइनस पंद्रह से माइनस पच्चीस का तापमान अचीव करते हैं हर हाल में। इसमें लीकेज हो गया है। ये एक आर दो सौ नब्बे का सिस्टम है। हमने लीकेज को ढूंढ लिया। लीकेज हमें वहां प्राप्त हुई जहां पर इसका ड्रायर लगा हुआ है और कंपनी जहां से डबल वैक्यूम करती है उपकरण को। अभी आप सोचिए, जब कंपनी भी डबल वैक्यूम करने के बाद गैस डालती है तो क्या हमें सेल्फ वैक्यूम करना चाहिए? हम आगे बढ़ने से पहले इस विषय को एक दूसरे अंदाज में देखना चाहते हैं। कई बार परिस्थिति ऐसी हो जाती है कि हमें डबल, अ, सेल्फ वैक्यूम करने पर मजबूर होना पड़ता है। तो जान लेते हैं सेल्फ वैक्यूम कैसे करते हैं। हमारी प्रोसेस पाइप है, इस पर आप पिन वाल लगा दीजिए या फिर अपना कपलर लगाने के बाद अपने compound gauge, gas charging cylinder, उन सबको कनेक्ट कर दीजिए। और जो पॉइंट मैंने आपको अभी दिखाया था जहां से लीकेज था, उस पॉइंट को हमने खोल लिया है। वहां से कंपनी डबल वैक्यूम करने के लिए क्वार्टर का पाइप लगाती है और बाद में उसे पंच कर देती है। इसी पॉइंट से सेल्फ वैक्यूम की प्रक्रिया को किया जाएगा। इसलिए जो दोस्त नए हैं वो ये बात जान ले, आपके उपकरण के सभी ब्रेजिंग कंप्लीट होनी चाहिए। सिर्फ प्रोसेस पाइप और आपका जो ड्रायर वाला हमारा वन फोर क्वार्टर का पाइप है उसको सिर्फ हमें खुला छोड़ना है। आपको ये पाइप एक्स्ट्रा लगाना होगा, आपको दो सुराख वाला ड्रायर यूज़ करना होगा इस काम के लिए, और बाकी सभी ब्रेजिंग आपकी होनी चाहिए। अब आपको करना क्या है कि सिस्टम को चालू कर देना है, यानी कि कंप्रेसर को, अ, हमारे उपकरण को ऑन कर देना है और लगभग आधे घंटे तक इस जगह से उपकरण की सारी अनकंडेंसेबल गैसें जो हमारे सर्किट की पाइपों में इकट्ठा हुई हैं, नमी, वो सब इसके माध्यम से बाहर निकल जाएगी। लेकिन एक बात नोट कर लीजिए, जो हमारा सिस्टम वैक्यूम दोनों तरफ से या फिर हम प्रोफेशनल वैक्यूम पंप से करते हैं, उतना वैक्यूम इस विधि से नहीं हो पाएगा और कुछ नमी या कुछ अनकंडेंसेबल गैसें हमारे सिस्टम में रह जाएंगी जो हमारे सिस्टम की कूलिंग क्षमता को प्रभावित करेंगी। इसलिए दोस्तों, अगर आपके पास वैक्यूम पंप है तो आपको वैक्यूम पंप से ही वैक्यूम करना चाहिए, ये बात निश्चित जान लीजिए। सेल्फ वैक्यूम हम उस अवस्था में कर सकते हैं कि आप ऐसी साइट पर गए जहां काफ़ी दूर है और उसको चालू करना ज़रूरी है, आपका वैक्यूम पंप ख़राब हो गया है, तो उस अवस्था में आपको खाली हाथ वापस नहीं लौटना, तो ये सेल्फ वैक्यूम कर सकते हैं, क्योंकि ये विधि हमारे रेफ्रिजरेशन में मान्य नहीं है। इसलिए सेल्फ वैक्यूम करने से बचिए, दो दोस्त नए हैं। सिस्टम को चलते हुए आधा घंटा हो गया है। अब हम सिस्टम के चलते चलते में उस पॉइंट को बरेज करेंगे। उससे पहले झाग के द्वारा आप देख लीजिए उसमें से कोई बबल तो नहीं आ रहा। अगर बबल आ रहा है तो थोड़ा और वैक्यूम होने दीजिए और कंप्रेसर को चलने दीजिए। चलते हुए सिस्टम में आप जब ब्रेज करेंगे तो एक समस्या का सामना आपको करना पड़ेगा। अगर सिस्टम में नमी या फिर हवा बाकी है तो वो बबल्स उठते रहेंगे ब्रेजिंग के दौरान भी और आपको ब्रेज करने में काफ़ी समस्या आ जाएगी। लेकिन धैर्य से, पेशेंस से आप इसे ब्रेज कर लीजिए। ब्रेजिंग टॉर्च को हल्का हल्का उस पाइप पर रखिए, हल्का सा थोड़ा दूर कीजिए और एक गाढ़ा ब्रेजिंग करने के बाद आप इसको ब्रेज करने में कामयाब हो जाएंगे। ब्रेजिंग करने के बाद आपको सिस्टम बंद कर देना है और फिर सिस्टम में आपको रेफ्रिजरेंट को छोड़ना है। अगर लिक्विड रूप में रेफ्रिजरेंट छोड़ रहे हैं तो दो या तीन मिनट का अंतर रखिए दोबारा से कंप्रेसर को चलाने के लिए, ताकि वो वेपर रूप में कन्वर्ट हो जाए। और ये आर दो सौ नब्बे है दोस्तों, इसके साथ काम करते हुए आपको काफ़ी सावधानी का इस्तेमाल करना होगा। उसके बाद लीकेज को चेक कर लीजिए, उस पॉइंट को जहाँ से लीकेज था। अगर लीकेज आपकी सही है तो सिस्टम में थोड़ा सा और रेफ्रिजरेंट छोड़ने के बाद सिस्टम को चालू कर दीजिए। और सिस्टम में गैस अगर पूरा ना होया हो तो वेपर रूप में चलते हुए सिस्टम में आप गैस छोड़ सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए लिक्विड रूप में मत छोड़िएगा सिस्टम में रेफ्रिजरेंट को। अगर आपके पास ब्लाइंड है तो आप ऐसा कर सकते हैं, लेकिन वो भी धीरे धीरे, और कोशिश कीजिए कि आपको हाई साइड से वो गैस छोड़ें तो अच्छा रहेगा। सिस्टम को हमने ऑन कर दिया है और रेफ्रिजरेंट फिलिंग का कार्य शुरू हो चुका है। हमारा ब्रेजिंग अच्छी तरह से लग चुका है, लीकेज भी नहीं है। तो दोस्तों ये प्रोसीजर होता है सेल्फ वैक्यूम करने का, लेकिन कोशिश कीजिए कि सेल्फ वैक्यूम ना करें, इससे कूलिंग की, इससे उपकरण की कूलिंग क्षमता प्रभावित हो जाती है। चाहे आपका फ्रिज हो, चाहे डीप फ्रीजर हो, चाहे वाटर कूलर हो, चाहे एयर कंडीशनर हो, किसी को भी सेल्फ वैक्यूम नहीं करना चाहिए। और विशेषकर ऐसी गैसों के साथ जो ज्वलनशील हो या फिर ब्लाइंड हो या फिर जिनका तापमान और प्रेशर काफ़ी ज़्यादा हो, क्योंकि दोस्तों अगर सिस्टम में अनकंडेंसेबल गैसें और नमी रह जाएगी तो उससे उनका तापमान बढ़ जाएगा और इससे ब्लास्ट होने का खतरा हो सकता है। धन्यवाद।